लखनों बेद देते कई बता देते कोई उटको बादों नहीं लग रहा हुने तो हमको भरगलाया जारा है लखनों हमारा भेद दिया लखनों गेंशा उपर यह भेद नहीं भेदते हैं और जब तक हमारी ये मांगे पूरी नहीं हो जाती हम लोग आन्दो लग में कोई समझाता नहीं करेगी नमस्कार आप देख रहे हैं लीडिंग भारत और मैं हूँ आपके साथ तास्तातिवारी आज हमारी मौझूद की ग्रेटर नोड़ा में हैं ग्रेटर नोड़ा के प्रादिकरण अवाज यहां पर ऑफिस के पास बैठे हुए हैं यहां पर हजारों की तदात में किसान का जत्ता पहुच रहा है और मांग हैं बहुत सी ऐसी मांगे हैं जिसको लेकर के आज यहां पर मौझूद हैं एक समय वो देखा गया था जब किसान अंदोलन एक बड़े अफसर पर पहुचा था और लगातार चर्चा थी कि आखिर उनकी मांगे पूरी की जाए MSP बिल्को लेकिन लगातार सरकार प उसको लेकर के उनका जो भी मुआफजा है या बात की जैप लोट की बात है वो सारी चीजे हैं उदर पीछे किसान अदोलन का बोड़ा जट्था भी आ रहा है तो आई चर्चा करते हैं और बाचीत करते हैं कि आखिर इनकी क्या कुछ मांगे हैं और किन मांगों को लेकर कि आज यहाँ पर इतना बड़ा किसान का हुजूम इखटा हुआ है क्या कुछ मांगे हैं देखिए मैडम हम अखिल भारते किसान सबा के सब लोग यहाँ हैं और पीछे हमने 124 दिन का धरना दिया था उस समय के जो सीयो थी मैडम प्रितु महिस्वरी वे और अधिकारी थे व उनको प्राप्त करने के लिए हम लोगों ने यहाँ संग्ठन के माद्धम से छेत के लोगों को अधिकार दिलाने के लिए यह महाँ पंचात शुरू की हैं दित्ये चरन की जो अब हमारी पंचात आज नौवा दिन हैं 30 जनवरी से हम लोग यहाँ बैठे हुए हैं 21 मांगों में से 19 मांगों पे इन्हों ने विचार कर लिया जो इनके इस तरकी थी उनमें एक बहुत खुशी की बात यह हुई है कि जो किसान का सबसे छोटे पिलोट का साइज है वो 40 मीटर का इन्हों ने कर दिया है और वो कल हमारे एक किसान का हुआ भी है तो यह जो सी ओ आयन से हमें उमीद है पूरी तरीके से कि छेत के किसानों के बात सुनते भी हैं करते भी हैं अब दो जो मांग हैं एक नई खरीद की जो नए हम मांग रहे हैं नए भूमियादी गरेंट के तहत खरीद की जाए और 10 परसेंट जो पिलोट का वायदा इन्हों की मांग है वो अभी तक आप लोगों को मिली है या नहीं मिली उसी के लिए तो बैठें कुछ लोगों को मिली ती वह लोगों का कहना है कि 6 प्रतिशत तक आप लोगों को मिल गया है और 10 परसेंट की तो अभी नों शुरूआत ही नहीं किये जिसके हम लोगों से यह लेकिन यह अपने आप में सुवतंत्र बौड़ी है यह चाहे तो यहां से पास करके भी बेज सकते हैं यह लखनों के लिए इन्हों ने बेजा तो उसमें हमें यह मुश्किल दिखाई दे रही है कि लखनों में जाके बात अटक जाती है उसके लिए भारी ठंड में बा जाता हो कुछ मी नहीं हो बैटे आरहां सुवेटे चाय पी रहे है किसोन बैठे ठंड में यह कोई भी महां पूरी नहीं करते करते तक को का बैठते किसोन आगे नहीं हो जूट बोल का बाद अब दे लिए कई बता देते को इनको बाद नहीं लग रहा है तो आपको अभी परसेंट लोग नहीं ना मेंड़ा मेंड़ह बहुड़े में इस अदिकारी बैठे हैं जिनको दस्मिन्ट के लिए हमारी पबलिक के सामने में मिलवा के सपरस्ट बात करवा दी जाए इनको सब का पता लग जाए कि क्या दिकारी किस तरीके से बैठी हमको भरगला जाना है लखनुव हमारा भेद दिया लखनुग गेंश उपर यह भेज नहीं बेदते हैं योगी क्या है योगी यह लिखके भेजागे वो योगी पास करेगा क्यों महकाते हैं किसानों को यह करता हूं सामने दस्मिंट बैटा कर दिवेट करवा दो आप किसी ब्रेस्ट अदिकारी कि सरकार कहती है तो को यह उठाना चाहिए यहां से सीधा योगी को बेजू जो यह और आपको लखनु बेद दिया लखनु की कोई जरूती नहीं है यह रोक ही नहीं देंगे यहां को सिर्फ भेकार जा रहा है तो हमें 10 परसेंट चीए 64 जब तक नहीं मिलेगा यहां से एक भ तो इस घंट यहां ही रहेंगे इनको भार आकर सुनना पड़ेगा ना सुनेगा एक अभी मैं स्पीच दूँगा नई श्कीम वो तयार करी जा रही है इनके लिए उसके लिए यह तयार है चाहे कोई अधिकारी अधिकारी सब ब्रस्ट अधिकारी है इससे लगा थोड़ी स लेकिन हमको क्या मिला देंगे आप देंगे नहीं देंगे हम कहते हैं किसी अधिकारी को बैटा के हमारे एक अनपड किसान किसी आज बहुत इतना हुस्यार है कि वह दस्मिंट इंसे डिवेड नहीं कर सकता कोई भी अधिकारी इस बात पहले 124 दिन भी आप लोग धनने पर बैट के लिए उस समय क्या स्वासन दिया गया उसमें यह दिया तारिक को आपको जो मेरे का इस दिसंबर 3 नॉंबर में कि आपको डिटेल मिल जाएगी ओके हो गया आपका हमने पास कर दिया है जिसमें चेर्में खुद मौजूद ते जब क्यों नहीं हुआ जब शेर्में पर जलूस निकाला जाएगा और वह भी मैं मंच से कहने वाड़ा हूं हमारी मात्र सकती सारे अधीकारियों को इन चूडियां पहना के पूरी शड़क पर जलूस निकालेंगे यहां से नोड़ा तक क्या संसत्त तक जो आठ तारिक का कलका है